हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल MasterChefgudiya में। आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ, तो मेरा वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए और लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। तो आज मैं आपके लिए वनीला का cake बनाने वाली हूँ। तो वनीला का cake हम वनीला पाउडर से बनाएंगे जो मार्केट में अवेलेबल रहता है। कहीं भी आप किसी भी शॉप पे जाइए वहाँ आसानी से मिल जाता है। तो cake आप लोगों ने बहुत ही खाया होगा, बहुत बनाया भी होगा, पर ये cake अगर आप एक बार बनाएंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही पसंद आएगा और बार-बार आप बनाएंगे, बार-बार खाने का मन करेगा ये cake. तो हमने Vanilla cake जो बनाया बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी बन के रेडी हुआ। इसमें कोई झंझट नहीं होता, बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए बनाते हैं फिर। हमने ये वनीला का पाउडर लिया है, तो इसको ओपन कर लेंगे। तो ये देखिए हमने ओपन कर लिया। अब इसको सीजर से कट कर लेते हैं और बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे इसमें का सारा पाउडर। तो चलिए फिर अब इसमें हम दूध डाल देते हैं। इसमें ऑलरेडी सारा चीज़ मिला रहता है पहले से, तो हम इसमें ऑयल डालेंगे। रिफाइंड ऑयल हमने लिया है, तो उसको दो से तीन चम्मच हमने लिया, टू से थ्री स्पून। और हमने वन बाउल दूध लिया था, उसको मिक्स कर देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करिए, नहीं तो थोड़ा ज़्यादा पतला हो जाएगा, तो cake अच्छा नहीं बनेगा। तो दूध और ऑयल हमने जो डाला है इसमें खूब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और cake बहुत ही स्पंजी रेडी हो बनके। तो दूध इकट्ठा नहीं मिलाना है फ्रेंड्स, थोड़ा-थोड़ा करके मिलाना है ताकि जो है जो cake है वो अच्छे से जो है रेडी हो, ज़्यादा पतला ना रेडी हो इसका पेस्ट। लास्ट में थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे, वन टीस्पून, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो चलिए रेडी हो गया। तब तक हम मोल्ड रेडी कर लेते हैं। तो मोल्ड में हम लगा देंगे बटर पेपर। वैसे हम बटर पेपर cake में कभी यूज नहीं किए हैं, पहली बार यूज कर रहे हैं। तो और लगा के इसमें घी जो है डाल के अच्छे से ग्रीस कर देंगे। आप बटर भी ग्रीस कर सकते हैं इसमें, या ऑयल हो, ऑयल आप लगा सकते हैं चारों तरफ मोल्ड में। तो हमने बटर पेपर के ऊपर घी डाल दिया था, उसको अच्छे से लगा दिया है। तो अब रख देंगे कढ़ाई। कढ़ाई में हमने डाल दिया नमक। नमक हमने कई बार यूज किया है, नमक ख़राब नहीं होता। यूज करके आप उसको डिब्बे में पैक करके रख दीजिए और कई बार यूज करिए। और स्टैंड रख दिए, स्टैंड रख के हमने ढक दिया है उसको दस मिनट के लिए ताकि कढ़ाई अच्छे से हीट हो जाए। अब चलिए मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेते हैं हम सारा पेस्ट। तो ये देखिए हमने सारा मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे हाथ से ताकि सेट हो जाए। तो कढ़ाई एकदम अच्छे से हीट हो चुकी है। अब इसमें हम मोल्ड को रख देंगे और इसको पंद्रह से बीस मिनट तक रखना है।
तो पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, चलिए देखते हैं cake बन के रेडी हुआ या नहीं। तो थोड़ा सा नाइफ़ या कोई स्पून लीजिए और उसको थोड़ा सा अंदर डाल के देखिए कि अगर नहीं चिपक रहा तो समझिए cake रेडी हो गया। तो चिपक नहीं रहा था तो cake हमारा एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। अब इसको प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लिए हैं। और थोड़ी सी हम की क्रीम बना लेंगे। तो क्रीम के लिए हमने बिस्किट का थोड़ा सा क्रीम निकाला था, जुगाड़ लगाया था। तो ये जुगाड़ आप भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा जुगाड़ हम ज़्यादा लगाते हैं। तो हमने बिस्किट का क्रीम निकाल के उसको थोड़ा सा मेल्ट कर लिया और अच्छे से मिला लिया। क्रीम बन के रेडी हो गई है। अब इसको कट कर लेंगे। तो इसको दो पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। तब इसको धागे से अब कट करेंगे। धागा जिधर से नाइफ हमने चीरा लगाया था उधर से धागा लगा के और अपनी तरफ़ खींच लेना है और दोनों एकदम सेम कट के रेडी होगा। देखिएगा अभी कोई छोटा बड़ा नहीं होता, एकदम बराबर इक्वल इक्वल कटता है। इससे धागे से बहुत आसान होता है cake को कट करना। तो अब लगा देंगे इस पर क्रीम हम, जो हमने क्रीम बनाया था। थोड़ा सा हमने शुगर सिरप रेडी किया था, तो शुगर थोड़ा सा हमने चीनी लिया था और थोड़ा सा पानी उसका घोल बना लिया था। इसके ऊपर लगा देंगे, इसी पे लगा देंगे हम क्रीम ताकि क्रीम जो है अच्छे से चिपक जाए। तो क्रीम को चारों तरफ़ अच्छे से लगा देना है। तो ये क्रीम जो है, जो बिस्किट से हम क्रीम निकाले थे वो ऑलरेडी मीठी होती है, तो उसमें चीनी डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। बस हल्का सा थोड़ा सा गर्म दूध डालिए और अच्छे से उसको मेल्ट कर लीजिए, अच्छे से चम्मच से उसको अच्छे से मिला दीजिए तो क्रीम अच्छे से रेडी हो जाती है। अब चलिए हम बना लेते हैं इसके चॉकलेट। तो cake को हम थोड़ा सा चॉकलेटी बनाएंगे ऊपर से। तो उसको जो है हमने पैन में थोड़ा पानी ले लिया, दो से तीन स्पून हमने चीनी ले लिया है, दो से तीन स्पून हमने कोका पाउडर ले लिया है। तो उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी में। और हमने हाफ बाउल इसमें दूध डाल दिया है, दूध को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब गैस पे रख देंगे, गैस पे रख के इसको चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए ये बॉयल होने लगा है। अब इसी स्टेज पे इस पर डाल देंगे हम डार्क चॉकलेट। हमने अमूल की डार्क चॉकलेट लिया था, तो उसको डाल देंगे और अच्छे से चलाएंगे ताकि चॉकलेट जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। चॉकलेट देखिए अच्छे से मेल्ट हो रही है और ये गाढ़ा भी हो रहा है। अब इसी टाइम इसमें डाल देंगे हम बटर। तो हमने थोड़ा सा बटर लिया था, आप घी भी डाल सकते हैं।
तो ये देखिए एकदम गाढ़ा हो रहा है, आपको दिखाते हैं कितनी शाइनिंग इसमें दिख रही है चॉकलेट में। तो अब ये रेडी हो गया है, थोड़ा सा ठंडा भी हो गया। अब इसके ऊपर हम cake के ऊपर डाल देंगे। cake को हमने स्टैंड पे रख दिया था ताकि जो है, जो हमने चॉकलेट बनाया था इस पर डालें तो जो चॉकलेट एक्स्ट्रा हो नीचे से निकल जाए और उसको रीयूज कर सकें। तो हम रीयूज इसी पे करेंगे दोबारा से। तो ये देखिए दोबारा से इसके ऊपर डाल दे रहे हैं ताकि अच्छे से डार्क कलर आए। तो ये देखिए कितनी शाइनिंग इसमें दिख रही है, एकदम डार्क कलर दिख रहा है। और cake जो है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यम्मी, बहुत टेस्टी बन के रेडी हुआ। और हमने इसको रख दिया था आधे घंटे के लिए फ्रिज में, तो ये अच्छे से सेट हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितनी शाइनिंग इसमें दिख रही है, कितना बढ़िया cake दिख रहा है। तो थोड़ा सा इसको गार्निशिंग कर देंगे। गार्निशिंग के लिए हम चॉकलेट बॉल्स लिए हैं छोटी छोटी सिल्वर वाली, तो इसके ऊपर डाल देंगे हम। इससे देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और खाने में भी। तो कैसा लगा है cake आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और बना के खाइएगा, बहुत ही यम्मी, बहुत टेस्टी लगता है cake. तो हमने जो चॉकलेट बॉल्स डाला है, स्प्रिंकल किया है इसके ऊपर, देखिए कितना टेस्टी, कितना यम्मी और कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है ये। इसे आप घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो देख रहे हैं हमने बहुत आसानी से cake वनीला बनाया। आप भी Vanilla cake बनाइए बहुत आसानी से, अपने बच्चे के बर्थडे पार्टी में या एनिवर्सरी या आपका बर्थडे हो तो आप बनाइए। हमने अपने बर्थडे पे ही cake बनाया है। तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा cake. और हमने जो अपने बर्थडे पे cake बनाया है, हमने बाहर से ऑर्डर नहीं किया, हमने पैसे की बचत की है। तो आप भी ऐसे पैसे की बचत कर सकते हैं खुद cake बना के। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि कोई भी न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।